चालू हो गई रिकॉर्डिंग? ओके, मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। iPhone thirteen Apple ने लॉन्च कर दिया, फोर्टीन सितंबर को ये लॉन्च हुआ। तो आज इसके फीचर्स के बारे में जानेंगे कि क्या कंपनी ने इसके अंदर फीचर्स दिए हैं। सो so, सबसे पहले तो इसके अंदर कैमरा, एक साइड न्यू कैमरा डिज़ाइन दिया गया है इसके अंदर, और ज़्यादा नोच को थोड़ा कम किया गया है इसकी। इसके अंदर कलर्स काफ़ी अच्छे डाले गए हैं, कलर्स जो डाले गए हैं। और तो let's start. सबसे पहले हम iPhone thirteen के डिस्प्ले की बात करते हैं तो इसमें आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंच की विद स्मॉल नॉच के साथ मिलेगी, जो कि डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा मिलेगी अब कंपेयर टू आईफोन ट्वेल्व। और आपको इसमें आप सिरेमिक शील्ड की ग्लास मिलेगी, जो कि ज़्यादा अच्छा, ज़्यादा मजबूत बन जाता है phone compare to iPhone twelve. और इसके अंदर आपको अब नया डिज़ाइन मिलेगा हार्डवेयर का। सो ये एक ज़्यादा इसका और आपको इंक्रीज़ हो गई इसकी ट्वेंटी परसेंट ब्राइटनेस, इसकी डिस्प्ले भी थोड़ी चेंज की है। और इसके अंदर Apple A fifteen bionic chip डाली गई है, जो कि फिफ्टीन बिलियन इसके ट्रांजिस्टर्स हैं और six core C P U है। पिछले वाले आईफोन ट्वेल्व के अंदर आपको फोर कोर सी पी यू मिलते थे, बट इसके अंदर आपको सिक्स मिलेंगे, जो कि दो सिक्स हैं, टू हाई परफॉर्मेंस कोर्स होंगे और फोर हाई एफिशिएंसी कोर्स होंगे। तो तो परफॉर्मेंस आपकी ज़्यादा आ जाएगी, जो कि आप मैप में और जो ज़्यादा परफॉर्मेंस जो गेमिंग वैमिंग में काफ़ी अच्छा है, फिफ्टी परसेंट फास्टर है आईफोन ट्वेल्व और जो बाकी कंप्यूटर मार्केट के अंदर है। तो फोर कोर जी पी यू जो होगा आपका इसके अंदर फोर कोर जी पी यू है, जो कि इसको थर्टी परसेंट फास्टर बनाता है अदर फ़ोन के कंपैरिजन में। यहाँ पर इस एक थ्री डी मैप का यहाँ पर एक मैप वो गए ऐप है, जो कि आपको ज़्यादा अच्छा आएगा अगर आप मैप के शौकीन हैं और ज़्यादा ट्रैकिंग के। और एक एक एप्लीकेशन है कि आप कोई भी पेड़ हो, कोई भी ट्री हो या एनिमल, आप उसको रिकॉग्नाइज़ कर सकते हैं, जान सकते हैं कि क्या इसका नाम क्या है और ये किस चीज़ में यूज़ आता है। तो एक ये इम्प्लीमेंट है इसके अंदर। और ए फिफ्टीन बायोनिक चिप की बात करें तो इसमें आपको फिफ्टीन बिलियन ट्रांजिस्टर है, पच्चीस percent faster C P U है अदर कंपटीशन जो चल रहा है मार्केट में उससे, और thirty percent faster G P U other competitor है जो कम मार्केट के अंदर। स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट से इसका कंपैरिजन हो रहा होगा जहाँ तक मुझे पता है। फास्टर न्यूरल इंजन इसके साथ है, फिफ्टीन पॉइंट एट ट्रिलियन इसका ऑपरेशंस पर सेकंड है, और न्यू डिस्प्ले इंजन है जो मैंने बताया आपको। तो इतना कुछ ए फिफ्टीन के अंदर डाला है एप्पल एप्पल ने। अब इसके कैमरे की बात करते हैं तो कैमरे में इसका आपको पहला कैमरा जो होगा इसके अंदर वाइड कैमरा होगा ट्वेल्व मेगापिक्सल्स का, जो कि new one point seven U M sensor के साथ है। Forty percent forty seven percent more light gathering है, वन पॉइंट सिक्स का इसका एपरेचर है, ट्वेंटी सिक्स एम एम इसकी फोकल लेंथ है, सेवन एलिमेंट लेंस है, हंड्रेड परसेंट फोकस पिक्सल्स हैं इसके अंदर।
तो इसके अंदर और एक टेक्नोलॉजी है जो सेंसर शिफ्ट टेक्नोलॉजी आएगी इसके अंदर, वो इस तरह से होगी। सेंसर शिफ्ट टेक्नोलॉजी है जो कि सेंसर भी इसका जो सेंसर है वो आपका शिफ्ट होगा। और सेकंड जो होगा ट्वेल्व ट्वेल्व मेगा पिक्सल्स का अल्ट्रा वाइड कैमरा होगा, न्यू फास्टर सेंसर के साथ होगा। इसका टू पॉइंट फोर एपरेचर होगा और thirteen M L local focal length होगी इसके अंदर, और फाइव एलिमेंट लेंस होगा इसके अंदर, और वन ट्वेंटी जो फील्ड ऑफ व्यू दिखाएगा ये, मतलब वन ट्वेंटी डिग्री तक, जो मुझे इसके बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है बट मैं बता रहा हूँ। ये इसका इमेज है जो आप देख सकते हो। अगर कंपैरिजन, अगर Apple ने अदर लेंस एक्स्ट्रा लेंस नहीं लगाया हो, अगर इसी iPhone thirteen के है तो काफ़ी अच्छी इसकी इमेज है। और एक ये सिनेमैटिक मोड है जो कि काफ़ी अच्छा है, जो सब्जेक्ट को आप वीडियो के अंदर सिनेमा के तरह जो मूवी होती है ना उसकी तरह आप अपने वीडियो बना सकते हो, और जो ऑब्जेक्ट आप उसको फोकस कर सकता है ऑटोमेटिक। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, ये सबसे ज़्यादा बेटर फीचर अभी तक आईफोन ने डाला है अब तक का जो सबसे अच्छा है। तो आईफोन ट्वेल्व के कैमरे की बात करें तो new twelve M B camera है इसके अंदर, wide camera with bigger pixels, sensor shift O I S है इसके अंदर। फ्रंट कैमरा इसका ट्वेल्व मेगा पिक्सल्स का ट्रू डेप्थ कैमरा है, ultra wide and with new sensor के साथ, लो लाइट सेंसर है, और सिनेमैटिक मोड है जो अभी अभी तक मैं जान किसी फ़ोन में नहीं आया है अभी तक। पोर्ट्रेट मोड तो पहले से ही आ रखा है इसके अंदर, और इसके अंदर स्लो मोशन सेल्फीज़ भी आई हैं। सो डिफ्यूज़न भी है इसके अंदर जो कि काफ़ी अच्छा है। आ, और इसकी बैटरी की बात करें तो आईफोन ट्वेल्व से कंपैरिजन हो रहा है इसका, तो टू पॉइंट फाइव ढाई घंटे ज़्यादा चलेगा कंपेयर टू आईफोन ट्वेल्व से। अगर हम कंपेयर करें तो ढाई घंटे ज़्यादा चलेगी इसकी बैटरी। और Apple कह रहा है ऑल डे बैटरी लाइफ है इसकी आईफोन ट्वेल्व की। यहाँ पर कलर्स की बात करते हैं तो कलर्स इसके अंदर काफ़ी अच्छे हैं। कलर्स मैं दिखा देता हूँ इस तरह से इसके कलर्स हैं। सबसे पहला कलर जो काफ़ी अच्छा लग रहा है वो है रेड, और सेकंड है इसका स्टार लाइट, थर्ड है इसका मिडनाइट, फोर्थ है इसका ब्लू, फिफ्थ है इसका पिंक, जो कि का, काफ़ी अच्छे कलर्स हैं। स्टोरेज की बात करते हैं तो स्टोरेज आपको इसमें one twenty eight G B के साथ स्टोरेज होगी, पाँच सौ बारह जी बी तक जाएगी स्टोरेज इसकी। और जो प्राइस होगा इसका सेवेंटी फाइव थाउजेंड का एक्सपेक्टेड प्राइस है, सत्तर पिछहत्तर हज़ार से ऊपर भी जा सकता है और नीचे भी जा सकता है, सत्तर हज़ार भी हो सकते हैं और अस्सी हज़ार भी हो सकते हैं। तो ये सारा फीचर्स थे आईफोन थर्टीन के बारे में जो आ, कल फोर्टीन सितंबर में लॉन्च हुआ था। तो thanks for watching my video.